नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant ने पलामू में 5000 युवाओं को सौंपा नियुक्ति पत्र। Jharkhand के Cm Hemant सोरेन ने मंगलवार को पलामू के 5132 युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपा। पलामू के मेदिनीनगर स्थित पुलिस लाइन मैदान में जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर निशाना साधा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि केंद्र सरकार Jharkhand के साथ सौतेला व्यवहार कर रही है। भ्रष्टाचार और जीएसटी के जाल में फंसाकर उन्हें परेशान किया जा रहा है, लेकिन वे हार मानने वालों में से नहीं हैं। उन्होंने कहा है कि अभी बीजेपी को Jharkhand की सत्ता से बेदखल किया है, अब पूरे राज्य से बाहर करने की तैयारी है। पलामू जिले के पुलिस लाइन स्टेडियम में आयोजित प्रमंडल स्तरीय रोजगार मेला कार्यक्रम में मंच पर बैठने की व्यवस्था नहीं होने पर राजद नेताओं ने नाराजगी जाहिर की और विरोध दर्ज कराया। इस दौरान हेमंत सोरेन सरकार के खिलाफ नारेबाजी भी की है। जब वे सभा स्थल को छोड़कर जाने लगे तो पलामू एसपी ने कुछ नेताओं को मनाकर मंच पर बैठाने की व्यवस्था कराई। वहीं इस मौके पर ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम, श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता व विधायक बैजनाथ राम समेत कई गणमान्य मौजूद थे। भारत ने जापान को दो एक से हराया। महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी में भारत ने लगातार चौथी जीत दर्ज कराई है। मरांगोम के जयपाल सिंह स्टेडियम में मंगलवार को खेले गए रात के मैच में भारत ने मजबूत जापान को दो एक से हराया। इससे पहले चीन ने मलेशिया को चार जीरो से और कोरिया ने थाईलैंड को तीन जीरो से हराया। वहीं चीन और कोरिया ने अपने अपने मैच जीतकर सेमीफाइनल में जगह पक्की की है। भारत और जापान की टीमों ने पहले ही अंतिम चार में जगह बना ली थी। वहीं प्रतियोगिता में अब तक सभी चार मैच हारकर थाईलैंड और चार में से तीन हार और एक ड्रा खेलकर मलेशिया की टीम सेमीफाइनल की रेस से बाहर हो गई। भारत ने सभी चार मैच जीते हैं और अंक तालिका में नौ अंक के साथ पहला स्थान बरकरार रखा है। स्वास्थ्य मंत्री ने की रिम्स में मरीजों के लिए कई सुविधाओं की शुरुआत। Jharkhand के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने 25 बेड के डायलिसिस सेंटर, कुपोषण केंद्र, central library, yellow fever vaccination centre का उद्घाटन किया। इस दौरान स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि राज्य की स्वास्थ्य व्यवस्था को मजबूत करने के लिए हर मुकम्मल व्यवस्था की जा रही है। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि Jharkhand एक गरीब राज्य है, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर गर्भवती महिलाओं के लिए प्रसव व्यवस्था का पूरे देश में अपना स्थान है। गर्भवती महिलाओं को अस्पताल में डिलीवरी करवाने के लिए ग्रामीण क्षेत्र से आई महिलाओं को चौदह सौ रुपये मुहैया कराए जाते हैं, जबकि शहरी क्षेत्र से आई महिलाओं को अस्पताल में हज़ार रुपये मुहैया कराए जा रहे हैं।
अबुआ आवास योजना के लिए पोर्टल के माध्यम से करना होगा आवेदन। Hemant सरकार अबुआ आवास योजना के जरिए बेघर लोगों को अपना घर होने का सपना साकार करने में जुटी है। पिछले दिनों कैबिनेट से मंजूरी मिलने के बाद अब सरकार इसे जमीन पर उतारने में लगी है। वैसे तो औपचारिक रूप से राज्य स्थापना दिवस 15 नवंबर से इसकी शुरुआत होगी, मगर 1 नवंबर से इसकी वैधानिक प्रक्रिया शुरू करने की तैयारी की गई है। यह एक ऐसी योजना है जिसके तहत Hemant सरकार वैसे बेघर जो केंद्र की प्रधानमंत्री आवास योजना से किसी वजह से लाभान्वित नहीं हो पाए हैं। बता दें, अबुआ आवास योजना के तहत इस साल मार्च तक सरकार इकतालीस सौ छः करोड़ खर्च करने जा रही है, जिसके तहत दो लाख मकानों का निर्माण कराने का लक्ष्य है। वहीं ग्रामीण विकास विभाग द्वारा की जा रही तैयारी के तहत अबुआ आवास योजना का लाभ लेने के लिए ग्रामीण विकास विभाग द्वारा तैयार किए जा रहे पोर्टल पर आवेदन करना होगा। सूखे की चपेट में एक सौ अंठावन ब्लॉक कृषि निदेशालय ने कराई थी जांच। राज्य में लगातार दूसरे साल भी सुखाड़ की स्थिति उत्पन्न हो गई है। कृषि निदेशालय की ओर से सुखाड़ की वास्तविक स्थिति के लिए जमीनी आकलन कराया गया, जिसमें 21 जिलों के एक सौ अंठावन प्रखंड के सुखाड़ की पुष्टि हुई है। निदेशालय की ओर से इसकी रिपोर्ट कृषि विभाग को भेज दी गई। इस रिपोर्ट के आधार पर आपदा विभाग की अध्यक्षता में संबंधित विभागों की बैठक होनी है। बैठक के बाद इसे कैबिनेट में भेजा जाएगा और सुखाड़ की घोषणा की जाएगी। इसके बाद क्षति का आकलन करते हुए एक रिपोर्ट भारत सरकार को भेजी जाएगी। इसमें किसानों को राहत देने के लिए मुआवजा राशि की मांग की जाएगी। Jharkhand के थानों में लगाए जाएंगे बावन सौ अंठावन सीसीटीवी कैमरे। राज्य के पुलिस थानों में पुलिसकर्मियों, पदाधिकारियों पर सीसीटीवी कैमरे से निगरानी रखी जाएगी। इसके लिए प्रथम चरण में तीन सौ चौंतीस थानों का चयन किया गया है, जहां कुल बावन सौ अंठावन सीसीटीवी कैमरे लगेंगे। बता दें, सीसीटीवी कैमरे को लगाने में कुल एक सौ सात करोड़ चौदह लाख चार हज़ार बाईस रुपये खर्च किए जाने का अनुमान है। पुलिस मुख्यालय की अनुशंसा पर Jharkhand agency for promotion of information technology JAP IT ने डीपीआर तैयार किया था। योजना के क्रियान्वयन के लिए Jharkhand police housing corporation limited Ranchi ने चौथी बार एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट प्रकाशित कर नई दिल्ली की company Messrs Ernst and Young LLP का चयन किया है। गृह मंत्री ऑपरेशन मेडल से नवाजे गए Jharkhand के 16 जवान। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने केंद्रीय गृह मंत्री स्पेशल ऑपरेशन मेडल के पदाधिकारियों जवानों की सूची मंगलवार को जारी कर दी। इस साल सीआरपीएफ में सर्वाधिक इक्यावन पदाधिकारियों जवानों को यह मेडल मिला है। इसके अलावा एनआईए के नौ, एनसीबी के 14, आंध्र प्रदेश के 12, असम के 5, गुजरात के 20, Jharkhand के 16, मध्य प्रदेश के 21, तमिलनाडु के 19, तेलंगाना के 22, त्रिपुरा के 2, पश्चिम बंगाल के 10 व उत्तराखंड के 3 पदाधिकारियों जवानों को यह मेडल मिला है। बता दें, Jharkhand पुलिस के 16 पदाधिकारियों जवानों को यह मेडल ऑपरेशन ऑक्टोपस चलाकर बुढ़ा पहाड़ को नक्सलियों से खाली करवाने व लोहरदगा लातेहार सीमा पर बुलबुल जंगल में ऑपरेशन डबल बुल चलाकर भारी मात्रा में हथियारों की बरामदगी, बड़े नक्सलियों की गिरफ्तारी और पूरे जंगल को नक्सल मुक्त कराने के लिए मिला है। 300 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी वंदना। भारतीय महिला हॉकी टीम की फॉरवर्ड खिलाड़ी वंदना कटारिया 300 अंतर्राष्ट्रीय कैंप अर्जित करने वाली पहली खिलाड़ी बन गई है। इसे लेकर वीमेंस एशियन चैंपियंस के चौथे दिन के मुकाबले में हॉकी इंडिया ने बधाई दी। उत्तराखंड के रोशनाबाद की रहने वाली वंदना ने मौजूदा महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी 2023 में जापान के खिलाफ भारत के मैच के दौरान यह उपलब्धि हासिल की है। इसके साथ ही वंदना 300 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाली पहली भारत की महिला खिलाड़ी बन गई। भारत मौजूदा महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी 2023 में अब तक अजय रहा है। इसने थाईलैंड के खिलाफ अपना पहला गेम 7-1 से जीता। वहीं अपने दूसरे मैच में मलेशिया के खिलाफ 5-0 से जीत हासिल की और फिर रोमांचक मुकाबले में चीन को 2-1 से हराया। हजारीबाग ट्रेन हादसा में तीन की मौत, कई की हालात नाजुक। Jharkhand के हजारीबाग जिले में एक यात्री ट्रेन ने ट्रैक्टर ट्रॉली को पीछे से टक्कर मारकर उड़ा दिया। टक्कर इतनी भीषण थी कि ट्रैक्टर ट्रॉली कई फीट ऊंची छलांग लग गई, कई मीटर दूर पर जा गिरी। हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई है, जबकि कई लोग घायल हो गए। घायलों में कुछ की हालात नाजुक बनी हुई है। यह दुर्घटना पूर्व मध्य रेलवे के हजारीबाग और चरही स्टेशनों के बीच में हुई है। उस वक्त हुई जब बारकाखाना कोडरमा स्पेशल ट्रेन ने सुबह चरही थाना क्षेत्र के तरवाहा गांव के पास ट्रैक पार करते समय ट्रैक्टर ट्रॉली को जोरदार टक्कर मार दी। हादसे में ट्रैक्टर ट्रॉली के परचक्के उड़ गए हैं। आरक्षित श्रेणी के अफसरों को अनारक्षित में प्रोन्नति पर रोक। Jharkhand हाई कोर्ट ने आरक्षित श्रेणी के पदाधिकारियों को अनारक्षित श्रेणी के रिक्त पदों पर प्रोन्नति देने के कार्मिक विभाग के आदेश पर रोक लगा दी है। इस मामले की अगली सुनवाई 5 दिसंबर को होगी। बता दें, कोर्ट ने आरक्षित वर्ग के वैसे पदाधिकारियों को भी नोटिस जारी किया है जिन्हें कार्मिक विभाग के वर्ष 2022 में जारी आदेश से अनारक्षित वर्ग में प्रोन्नति दी गई है। इस संबंध में मुकेश कुमार ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की है। सुनवाई के दौरान अधिवक्ता सौरभ शेखर ने अदालत को बताया है कि आरक्षित श्रेणी के पदाधिकारियों को प्रोन्नति का लाभ भी उसी श्रेणी में मिलना है।
मरीज के परिजनों से उलझने के बजाय उनके हालात को समझे मंत्री। रिम्स में मंगलवार को डायलिसिस सेंटर, ऑपरेफर उपचार केंद्र, सेंट्रल लाइब्रेरी और मरीजों के लिए वेटिंग एरिया का उद्घाटन स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने किया। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि आयुष्मान और लाल कार्डधारी के अलावा वंचित ग्रुप को भी लाभ देने का प्रयास किया गया है। उन्होंने कहा है कि डॉक्टरों को भगवान के दूसरे रूप में देखा जाता है। चिकित्सकों को मरीजों के परिजनों की परिस्थिति को समझना चाहिए, उलझने के बजाय समझने की जरूरत है। उन्होंने कहा है कि छोटी-छोटी बातों में आंदोलन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। उन्होंने कहा कि रिम्स में प्रवेश करते ही दोनों रोड के बीच में लगे डिवाइडर की बदहाली से भूतिया बंगला लगता है। Ranchi के इक्यासी प्रतिशत लोगों ने पेट्रोल पर सब्सिडी लेना बंद किया। पेट्रोल पर सब्सिडी लेने की सरकार की योजना के प्रति लोगों की रुचि बढ़ने के बजाय घटती जा रही है। योजना के लाभुक लगातार कम हो रहे हैं। जनवरी 2022 में सरकार ने यह योजना शुरू की थी। Ranchi जिले में जनवरी 2022 में 18,226 लोग इस योजना से जुड़े थे, लेकिन इनकी संख्या लगातार कम होती गई और अगस्त 2023 तक चौंतीस सौ उनचास लोग ही इसका लाभ ले रहे हैं। इस साल में इक्यासी प्रतिशत लोगों ने योजना का लाभ लेना बंद कर दिया है, जबकि Ranchi में चार लाख राशन कार्डधारी हैं। योजना के तहत सरकार हर महीने लोगों को 10 लीटर पेट्रोल पर दो सौ पचास रुपये सब्सिडी की योजना चला रही है। Cm Hemant ने कहा, मुड़मा यात्रा को आज बैसाखी की जरूरत नहीं। दो दिनी राजकीय मुड़मा जतरा मंगलवार को संपन्न हो गया। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि आज मुड़मा मेला बहुत मजबूत हो चुका है, इसे किसी बैसाखी की जरूरत नहीं है। यहाँ खड़े लोगों का जनसैलाब यह बताने के लिए काफ़ी है। दुनिया का आदि मानव आदिवासियों को कहा जाता है, तो फिर यह समाज आज इतना गरीब क्यों है? इसके बाद भी आज जब मांदर की थाप बजती है तो शायद ही कोई आदिवासी होगा जिसके पैर नहीं हिलते हो। आज देश की हॉकी टीम में आधे से अधिक खिलाड़ी Jharkhand के हैं, परंतु उनके घर की हालात बेहद ही खराब थी। मैंने उनके सम्मान को बढ़ाने के लिए एक मॉडल बनाया। आज हमारी सरकार बेहतरीन प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को सीधे नौकरी दे रही है। यहाँ के कोयले से पूरे देश को बिजली मिलती है, परंतु यही राज्य अंधेरे में है। मयूराक्षी नदी पर बने पुल के नाम पर सियासत शुरू। dumka में मयूराक्षी नदी पर बने पुल के नाम पर सियासत शुरू हो गई है। सोमवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस पुल का उद्घाटन करते हुए इसका नाम दिसोम गुरु शिबू सोरेन सेतु रखने जाने की घोषणा की थी। इसके बाद इस पुल के नाम पर राजनीति शुरू हो गई। प्रमुख विपक्षी दल भारतीय जनता पार्टी ने मयूराक्षी नदी पर बने राज्य के सबसे लंबे पुल का नाम स्वतंत्रता संग्राम के प्रथम योद्धा में से एक बाबा तिलका मांझी के नाम पर रखने की मांग की है। भाजपा प्रदेश कार्यकर्ता में मीडिया कर्मियों को संबोधित करते हुए प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने कहा है कि बाबा तिलका मांझी के नाम पर इस पुल का नाम रखे जाने से उन्हें श्रद्धांजलि देने का काम किया जाएगा। Jharkhand के राजभवन में दिखी जम्मू कश्मीर की खूबसूरती। Jharkhand के राजभवन का नज़ारा मंगलवार को देखने लायक था। दरबार हॉल में जम्मू कश्मीर और लद्दाख की संस्कृति ने सबका मन मोह लिया। दोनों केंद्र शासित प्रदेशों के स्थापना दिवस के मौके पर कुछ बच्चियां पारंपरिक वेशभूषा में पहुंची तो सबके चेहरे खिल उठे। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन, प्रधान सचिव नितिन मदन कुलकर्णी समेत राजभवन के कर्मियों ने दोनों राज्यों की बच्चियों और अन्य बांसिदों के साथ तस्वीरें खिंचवाई। इस अवसर पर राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने अपने संबोधन में कहा है कि दोनों केंद्र शासित प्रदेश भारत के स्वर्ग हैं। इन प्रदेशों की प्रकृति, सुंदरता और समृद्ध संस्कृति विरासत पूरी दुनिया को अपनी ओर आकर्षित करती है। Ranchi में ट्रैफिक जाम होने पर फोन पर आएगा अलर्ट मैसेज। सड़क जाम रहने के कारण आपकी फ्लाइट और ट्रेन न छूटे, इसके लिए Ranchi में ट्रैफिक अलर्ट सिस्टम लागू कर दिया गया है। ट्रैफिक पुलिस के द्वारा ट्विटर और दूसरे सोशल मीडिया के माध्यम से शहर में ट्रैफिक जाम होने और जाम फ्री होने की स्थिति दोनों की सूचनाएं दी जाएगी। Ranchi के ट्रैफिक एसपी कुमार गौरव ने बताया है कि Ranchi ट्रैफिक पुलिस की तरफ से सोशल मीडिया के जरिए लोगों को अलर्ट मैसेज के साथ साथ ट्रैफिक से जुड़ी सभी जानकारियां उपलब्ध कराई जा रही है। इसके लिए ट्विटर, फेसबुक, व्हाट्सएप चैनल और व्हाट्सएप का प्रयोग किया जा रहा है। सोशल प्लेटफॉर्म पर आम लोगों को वैसी तमाम सूचनाएं दी जाएगी जो उनके आवागमन की स्थिति को प्रभावित करेंगे। धन्यवाद।